तो कैसे आप उमीदें कि आप सब खेरिये से होंगे हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं और अभी सुबा सुबा मॉर्निक का टाइम है तो जो जहां वाले हैं पाकिसान वारे इनको सब को हमारे तरह से गुड़ वार्निंग सुबा बखेर और जो बाई रहें लेकिन वीडियो जो ह तो कैमरी को देखते हैं यह ना उड़ जाते हैं और अभी सुरज निकला थोड़ी थोड़ी धूंद है और बादल भी आई हूंए लगता है कि आज बारिश आएगी और माशाला से मैं किचन में और किचन में मैंने दूद रखा हूँ है और तो अभी में चाय में पहले मिस जालोंगी तिर पती तो में इसे चाय बनाते हैं कैवी बाली चाय ने बनाते हैं यह निए पत्ती डाल के छोड़ दोंगी जब इसको बाल आना उस वक्त में चीन नी जोए और इसे मेरी सिस्टर जोए बनी काल रही है मक्षन तो आज हमने क्रीम जिमाई है क्रीम लेकर और आज वाज मर्शल से मक्षन चाय जोए जोए वहन आए जोए वां मेरे पास दूद जोए वह काफी काम था मत lei करीम अरिज रखकता है मक再 मक बाहे बकृमी सेख़ा करींख के और पर पकिला नीकल अधी चैना है तो य frenzy यह सब्सक्त ज्यादा नीकलता है現zos इसको पिगलते हैं तो फिर कम हो जयता है तो पिगलिक बन जाता है सुल को कम हो जात एक है इसमें नीकल रखकता है अब मेरे मुह से निकल भूए निकल निकल नहीए है। ऑड भूए है कि भुने चाही पर निकल । अजय कर सबस्दा नजेते होधानी है। पेसे चाही नहीं है। मैं जो बना रहे हैं लसी और मक्षन के बगार तो लसी के बैख सुबा का नाश्ता हमारे दियातियों का तो होता ही नहीं है वैसे इतनी सर्दी है सर्दी में तो इतनी थंडी होती है फिर भी हम लोग बहुत ज़्यादा पीते है ना मैंने बना लिया लिया है क्रेम लेकर दूद नहीं देती है तो फिर इसलिए वह लेकर माशाला से अच्छा खासा मखान आगया है सबस्वा कटाई में और सूर्द निकल आया है और अभी हम बैसों का दूद निकालेंगे क्योंकि अबुजान वह कमाद की कटाई करने के लिए गया हुए जिससे इनका खाना कहले के बनाते हैं मतलब के वह कमाद और चारा डालके इनका कुद्रा करके इनको डालते है और अ हमारे बैस पहले दूद लेती है और उसके बाद हमें दूद देती है अच्छा जी तो हमने दूद बैसों का वो निकाल लिया हुए तो अभी हम बनाने वाले हैं खाना सुबा का नश्टा तो आज जो है ना हमारा नश्टा बिलकुल ही रवायती है मक्की की रोटी और सर्सों का साग साथ में हम सबसे पहले आटा गून लेते हैं बिसमिल्ला रफ वांज में नमक शामिल करेंगे और गी इस ते फिर जो रोटी है ना हमारी वह बहुत ही मज़े की बनेगी अभी गी जो आटे में मिक्स कर लेते हैं क्यूंकि फिर जब पानी डालेंगे तो फिर कोई मुश्टा बनेग अच्केलने होगी और इसकी जो रोडी है ना छोटी-छोटी वह भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे पैन कुट रखते हैं चुले पे इस पीड़ा हो गी डालेंगे मुखन अ जिनी को से सिंवर्टी खे इसमें अधी नहीं हमाएंगे अधी तुम्स है थिर जब्सक्राइब करें दाखए। तरह से मिदोने हमें इसमें इसमें सामेल करेंगे सबस दनियों और सबस प्रते लश्टान आएंगे स्वाब नाल शामिल करते हैं माचालर से कड़का जो हमने लगाया है लेसन और सबस धनी को बड़ी अच्छी कुछ भूआ रही और देशी मक्खन की अजिसल्यारकाम अजिसल्यारकाम में अजिसल्यारकाम अच्छी कुछ आग पर पकाते हैं इसको बिल्कुल आइस्ता आओ पर पकाएंगे तुकि ज्यादा आपकी जुरूरत नहीं होती अभी साइड चेंज करते हैं माशाला से एक साइड से मारी रोटी जो है वह बहुत ही प्यारी पाफ गई है अब इसके ओपर लगाएंगे देशी घी चाजी तो रोटी हमारी पके त्यार होगी है उतार लेते हैं नीचे माशाला से रोटी जो मेरी है वो पके त्यार होगी है तो अभी रखेंगे इसके उपर साग माशाला से बड़ी अच्छी खुश्बु आ रही है रेसी गी की और उपर रखेंगे मक्षन क्योंकि जो टेश मक्षन है उसका अपना ही मज़ा है बिसमिल्ला रखांगे और साथ में लसी यह होता है हम दिहातियों का रवाई तिखाना लसी और मक्षन उमीद है कि आपको जो मेरी आज की वीडियो है वो पुस्सांद आएगी तो अपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें नीलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दौाओं में याद रखीगा अल्ला हाफिज काने में अच्छा जी तो रोटी एक मैंने दो मैंने बनाई थी एक मैंने खाई और एक जी है ना मैं अपनी बेटियों के लिए लेकि आई हूं फजर और फाइकक के लिए मौमद जैफा और मौमद सुबान जैना दोनों वो सो रहे हैं अच्छा खाना शुरू करो बिसमिल् और वाओ यह जैए आप भी खाऊ फाईका लसी लेकी आओ अच्छा थीए के भी बाई बाई करो बाई